नवी मुंबई आवाज को सब्सक्राइब करे और प्रेस करे बेल आएकोन और पाई ये नवी मुंबई और पन्वेल से जुडे ताजा थरीन खबरे योजना सुचाव लिया है बोलताना मोधी आणी जर जन्ते ने आवर गांबीरे पुर्वक लक्षन दिल्यास पुन्ना लापडाउन ची परस्ति निर्माण हो शकते आशी भीती व्यक्ता के लिया है एक भाय का सामराज्य फैल जाए ये भी स्थिति नहीं लानी है और कुछ सावधानिया बरत करके कुछ इनिशेटिव ले करके हमें जन्ता को परेशानी से मुक्ति भी दिलानी है अपने प्रयासों में हमें अपने पुराने अनुभवों को शामिल करके रणनीती बनानी होगी हर राज्य के अपने अपने प्रहोग हैं अच्छे प्रहोग हैं अच्छे इनिशेटिव हैं कई राज्य दूसरे राज्यों से नहीं नहीं प्रहोग सीख भी रहें लेकिन अब एक साल में हमारी government machine को नीचे तक ऐसी स्थित्यों में कैसे काम करना करीप ट्रेनी हो चुकी है अब हमें proactive होना जरूरी है हमें जहां जरूरी हो और ये मैं आगरपुर्व कहता हूँ micro containment zone बनाने का विकल भी किसी भी हालत में डिलास नहीं लानी चाहिए इस पर बड़े आगरप से काम करना चाहिए जीलों में काम कर रही पैंडेमिक्स जो response टीम्स को contentment और surveillance, SOPs इसकी reorientation की आवश्यक्ता हो वो भी किया जाना चाहिए फिर से एक बार 4 गंटे 6 गंटे के लिए बैठ करके चर्चा हो हर level पे चर्चा हो sensitize भी करेंगे, पुरानी चीज़े याद भी करा देंगे और गती भी ला सकते हैं RT-PCR test rate 70% से उपर रखना बहुत एहम है हम ये भी देख रहे हैं कि कई राज्यों में rapid antigen testing पर ही जादा बल दिया जारों और उसी भरों से गाड़ी चल रही है जैसे केरल है, पुरिचा है, 36 गड़ है, यूपी है मुझे लगता है कि इसमें बहुत तेजी से बदल की जरूत है इन सभी राज्यों में, मैं तो चाहता हूँ देश के सभी राज्यों में हमें RT-PCT test और बढ़ाने पर जोड़ देना होगा एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली है, वो ये कि इस बार हमारे टियर टू और टियर थ्री शहर जो शुरू में प्रभावित नहीं हुए थे उनके आसपास के ख्षेतर प्रभावित ज़्यादा हो रहे है देखे इस लड़ाई में हम सफलता पुबग बच पाए हैं उसका एक कारण था कि हम गाउं को इससे मुक्त रख पाए थे लेकिन टियर टू टियर थ्री सिटी पहुँचा तो इसको गाउं में जाने से देर नहीं लगेगी और गाउं को समालना हमारी व्यवस्ताएं बहुत कम पड़ जाएगी और इसलिए हमें छोटे शहरों में टेस्टिंग को बढ़ाना होगा हमें छोटे शहरों में रैफरल सिस्टीम और एम्विलेंस नेटवर्क के उपर विशेज जान देना होगा प्रेजेंटेशन में ये भी बात हमारे सामने रखी गई कि अभी वाइरस का स्प्रेड डिस्प्रेश्ट बैनर में हो रहा है इसकी बहुत बड़ी वज़य ये भी है कि अब पुरा देश ट्रेवल के लिए खुल चुका है विदेशों से आने वाले लोगों के संख्या भी बड़ी है इसलिए आज हर एक केस के ट्रेवल की सूचना सभी राज्यों को आपस में भी साजा करना जरूरी है आपस में जानकारी साजा करने के लिए किसी नए मिकेनिजम की जरूरत लगती है तो उस पर भी विचार होना चाहिए इसकर विदेश से आने वाले यात्रियों और उनके कॉंटेक्स के सर्वेलेंस के लिए एसोपी के पालन की जिम्मेदारी भी हमारी अब बढ़ गई है अभी हमारे सामने कोरोना वाइरस के न्यूटन्स को भी पहचाने और उनके प्रभावों का आकलन भी का भी एक प्रश्ण है आपके राज्यों में आपको वाइरस के बेरियंड का पता चलता रहे इसके लिए भी जीनोम सेंपल भी टेस्टिंग के लिए भेजा जाना उतना ही एहम है साथियों वैक्सिन अभियान को लेकर कई साथियों ने अपनी बात रखी निश्चित तोर पर इस लड़ाई में वैक्सिन अब एक साल के बाद हमारे हाथ में एक हत्यार आया है ये प्रभावी हत्यार है देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है हम एक दिन में 30 लाख लोगों को वैक्सिन करने के आकड़े को भी एक बार तो पार कर चुके हैं लेकिन इसके साथ ही हमें वैक्सिन डोसिज वेस्ट होने की समस्या को बहुत गंबीरता से ले चाहिए तेलंगना और आंतर प्रदेश में 10% से ज़्यादा वैक्सिन वेस्टेज है यूपी में भी वैक्सिन वेस्टेज करीब पर बैसा ही है वैक्सिन क्यों वेस्टेज हो रही है इसकी भी राज्यों में समिक्षा होनी चाहिए और मैं मानता हूँ हर रोज शाम को इसक मॉनिटरिंग की वेस्टा रहनी चाहिए और हमारी सिस्टेम को प्रोयक्टिव लोगों को कॉंटेक्ट करके एक साथ इतने लोग मोजूद रहे ताकि वैक्सिन दे वैक्सिन वेस्टेज न जाए इसकी वेवस्टा होनी चाहिए क्योंकि एक प्रकार से जितना परसंटेज वेस्टेज होता हैं हम किसी के अधिकार को बरबात कर रहे हैं हम किसी के अधिकार को बरबात करने का हमें हक नहीं है स्थानिय तरपर प्लानिंग और गवननेंस की जो भी कम्या है उन्हें तुरंट सुधारा जाना चाहिए वैक्सिन वेस्टेज जितनी रुकेगी और मैं तो चाहूँगा राज्यों ने तो जीरो वेस्टेज के टार्गेट से काम शुरू करना चाहिए हमारी हम वेस्टेज नहीं होने देंगे एक बार कोशिश करेंगे तो इंप्रूमेंट जरू होगा उतने ही ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स और दूसरे एलिजिबल लोगों को वैक्सिन की दोनों दोज पहुँचाने के हमारे प्रयास सफल होगे मुझे विश्वात है कि हमारे इन सामुहिक प्रयासों और रन्दित्यों का अमल जल्दी हमें दिखाई देगा और उसका प्रणा पिले जरा गया अंत में मैं कुछ बिंदू फिर एक बार दोहराना चाहता हूँ ताकि हम सभी इन विश्वाओं पर ध्यान देते हुई आगे बढ़े एक मंत्र जो हमें लगाता है हम सब को कहना होगा दवाई भी और कड़ाई भी देखिए दवाई मतलब विबारी चली कि इसा नहीं मान लिए किसी को जुकाम हुआ है उसने दवाई ले ली सब ली तकि इसका मतलब यह नहीं है कि उसको ठंडी जगा पे बिना सुरक्षा के उनी कपड़े पढ़े पहने बिना वो चला जाए बारिज बगे भीगने के चल करना जाए खिए तुम्हें दवाई ली हैं लेकिन तुम्हें बागी समालना तो पड़े का यह पड़े गा कि इस बिमारी के लिए नहीं है अगर हमें टाइपड हुआ दवाई हो गई सब फिर भी डॉक्टर कहते हैं इन इन चीजों को नहीं खाना यह वैसा ही है और इसलि दवाई भी और कड़ाई भी इस विशे में हम बार बार लोगों को आगरह करें। दूसरा जो विशे मैंने कहा आर्टी पिसी आर टेस्ट को स्केल अप करना बहुत आवशक हैं ताकि नए केसिस की पहचान तुन्त हो सके। थानिय प्रशासन को माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाने के दिसा में हमें आगरह करना चाहिए वो वहीं पर काम तेजी से करें हम बहुत तेजी से रोक पाएंगे ताकि संक्रमन का दायरा फैलने से रोकने में वो मदब करेगा। वैक्सिन लगाने वाले केंदरों की संख्या बढ़ाने की आवश्यक्ता है वो प्राइवेट हो सरकारी हो चीतना जैसा में आपने मैप देखा होगा वो आपके लिए भी राजजवार भी बनाया वो शुरू में जो ग्रीन डॉट वाला बताया था और देखने से पता चलत हैं हम बहुत आसानी से डे टू डे चीजों को और्गनाईज कर सकते हैं इसका हमें फायदा तो लेना है लेकिन उसके अधार पर हमें इंप्रूमेंट करना है हमारे जितने सेंटर्स प्रोयक्टिव होंगे मिशन बोर्ड में काम करेंगे वेस्टेज भी कम होगा संख्या भ पड़ेगा मैं चाहता हूँ कि इसको बल दिये जाए साथ ही एक बात हमें ध्यान रखनी होगी क्योंकि वेक्सिन निरंतर प्रोयक्शन हो रहा है और जितना जल्दी हम इससे बहार निकले हमें निकलना है अधरवाई ये एक साल दो साल तीन साल तक खिंटा चला जाएगा उसका बाद में उप्योग हो अगर जो बाद में आया हुआ हम पहले उप्योग कर लेंगे तो फिर एकस्पारी डेट और वेस्टेज की स्तिति बन जाएगी और इसलिए मुझे लगता है कि एवोडेबल वेस्टेज से तो हमें बचना ही चाहिए हमें पता होना चाहिए कि ये लौट हमारे पास जो हैं इसके एकस्पारी डेट ये हैं हम सबसे पहले इसका उप्योग कर लेंगे ये बहुत ज़रूरी है और इन सभी बातों के साथ इस संक्रमन के फैलाव को रोकने के लिए जो मुलभूत कदब है जैसा मैं कहता हूँ दवाई भी और कड़ाई भी मास पहनना है दोगे इसके दूरी बनाए रखना है साफ सफाई का अध्यान रखना है परस्टनल हाईजिन हो या सोशल हाईजिन पूरी तरह उसको बल देना पड़ेगा ऐसे कई कदमत जिस पिछले एक साल से हम करते आये हैं फिर से एक बार उसको बल देने की जरूरत है फ मुझे लगता है कि हम सबने इस विशा में हिम्बत के साथ करना पड़ेगा मुझे विश्वास है कि इन विश्वों पर लोकों की जागरुकता बनाए रखने में हमको सफलता मिलेगी मैं फिर एक बार आपके सुझाओं का दिये धन्यवाद करता और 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 भी जो के विश्वे में जो आज चर्चा निकली है आप दो चार घंटे में ही सारी जान कर गया दे दीजिए ताकि मैं साम को साथ आठ बिजे के आसपास मेरे डिपांटमेंट के लोकों के साथ रिव्यू करके इसमें से अगर कोई बाटल नेक है तो उसको दूर करने के लिए कोई करने होंगे तो हेल्थ मिनिस्ट्री तूरंद कर लेगी और मैं भी उस पर ध्यान दूंगा लेकिन मैं कहता हूं कि हम अब तक जो लड़ाई जीचते आए हैं हम सब का सयोग हैं एक एक हमारा कोरोना वालियर का सयोग है उसके कान हुआ है जनता जनारदन ने भी बहुत कोप जना नहीं पड़ा है हम जो भी बात लेते गए जनताने विश्वाष किया है जनता ने साथ दिया है और भारत विजय ही हो रहा है एक सो तीस करोड़ देश्वास्चों के जागरुपता के कारण एक सो तीस करोड़ देश्वास्चों के सहयोग के कारण 130 करोर देश्वाषिकों के कोपरेशन के कारा है हमें जीतना जनार्दन को फिर से जोड़ पाएं फिर से विश्य को बताएंगे मुझे पक्का विश्वास है कि जो अभी बडलाव नजर आ रहा है हम उस बडलाव को फिर से एक बार रोख पाएंगे फिर से हम नीचे की तरफ ले जाएंगे ऐसा मेरा पक्का विश्वास है आप सबने बहुत मेहनत किये हैं आपके पास इसके एक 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 स्पटाइज टीम बन चुकी है थोड़ा आप डेली एक बार दवबार पूछना शुरू कर दीजिए सब्ता में एक दो बार मिटिंग लेना शुरू कर दीजिए चीजे अपने आप गतिप पकड़ जाएगी ना फिर एक बार बहुत शोट नोटिस में आप सबको आज की मिटिंग मेंने और्गनाइज की लेकिन फिर भी आपने समय निकाला और बहुत विश्तार से अपनी सारी जानकारिया दी मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्तर करता हूँ पुढ़िल दिवसाथ सफस्ट हुईल लागु केलेला निर्बन धाने कोरोना किती आटो क्या देतो की परत एक दा नको आसलेला लागडाउनला सामोरे जावे लागते है काही दिवसाथ सफस्ट हुईल नवी उंबाई आवाज प्रमोत पाटिल